नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं कुमार ट्रॉटोरियन्स दोस्तों आज इस वीडियो का टॉपिक है पासिंग एरे टूए फंक्शन हम फंक्शन में एज आर्गुमेंट एरे को पास करेंगे और देखें इतने तरीके से इसको पास कर सकते हैं और इसी के साथ इसको एक एक जांपल के दिरूब ही देखेंगे तो चलिए टॉपिक सुरू करते हैं तो यह है आज का टॉपिक पासिंग एरे टूए फंक्शन दोस्तों किसी भी फंक्शन में एज आर्गुमेंट हम एरे को पास कर सकते हैं लेकिन इसके दो तरीके हैं पहला पासिंग एरे एलिमेंट्स टूए फंक्शन आप एरे के एलिमेंट्स को वन बाई वन इसी फंक्शन में पास कर सकते हैं दूसरा है पासिंग एंटायर एरे टूए फंक्शन आप कम्प्लीट जो एरे हैं उसी को एज आर्गुमेंट पास करें फंक्शन में तो दो तरीके हैं दोस्तों एक में हम element पास कर रहे हैं और दूसरे में हम complete array को पास कर रहे हैं देखे इसमें भी variations है जब आप array element को पास करते हैं किसी function को तो उन्हें as a call by value पास कर सकते हैं या call by reference पास कर सकते हैं तो यहां पर इस video में तीन point है जब आप array element को पास करते हैं किसी function को तो as a value पास कर रहे है as a reference पास कर रहे है और entire array को पास कर रहे हैं किसी function में तो यही तीनो point में इस video में आपको बताने वाले हैं चलिए शुरू करते हैं पहला point है passing array elements to a function by value दोस्तों इस concept को एक example की थूँ समझते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हमने एंटरफाइल लिखी stdio.h फिए konio एंटरफाइल और फिर आपने एक function declare किया जिसका return type है void function का नाम है display और आप इसमें एक argument पास करेंगे जो की integer type है और वो argument है जह value pass करेंग उसके बाद हमने main function लिखा उसके अंदर आपने list नाम से एक array बनाया array को declare किया और initialize किया उसमें आपने कुछ values initialize किया इसके बाद एक i variable declare किया i जो कि हमने loop चलाने के लिए चाहिए पिर हमने loop चलाया array element को access करने के लिए for loop चलाया i equal to 0 से initialize किया i is less than 5 i की value जब तक 5 से less than रहेगी तब तक यह loop चलेगा i plus plus है तो यह loop आपका 5 times चलेगा i equal to 0 के लिए 1, 2, 3 & 4 के लिए अब इस loop के अंदर जो हमने statement लिख रहा है हम इस function को call कर रहे है function calling statement display function को call किया है और इसमें as a argument हमने list array के ith index को pass किया है जो i की value 0 है तो list array के 0 index पे value जैसे कि आप देख सकते हैं कि 10 value आएगी यहां पे अपने 10 value पास हो गई जब भी आप किसी function को call करते है तो compiler उस function को definition को execute करता है तो सबसे पहले main function लिख देते है main function यहां पर close हो गया है उसके बाद display function की definition लिखते है तो avoid display integer a जो function column में वहां से जो element आ रहा है 10 उसको हमने a variable पर store किया और यहां पर हम उसको print कराएं अब we're using print up statement slash and new line के लिए percentile b की जहाब क्योंकि हमने यह integer variable है आपका percentile b लिखा है फिल a variable की value प्रिंट हो जाएगी function close तेके दोस्तों हमने इसमें कुछ कोई जादा बड़ा प्रोग्राम नहीं बनाया है वह simple program बनाया है क्योंकि हमारा motivate आपको concept तो यहाँ पर हमने function declaration हुआ array declaration with initialization उसके बाद यह हो गया function calling यहाँ पर यह loop आपका 0, 1, 2, 3, 4 के लिए चलेगा जितने time से loop आपका execute होगा उतने time यह function call होगा और list array के particular index के जो भी values है वह यहाँ पर pass हो जाएंगी वह values जाएंगी function definition पर और k variable के इंदर store होगर के इस program को जब आप execute करेंगे दोस्तों तो scout port आपको मिलेगा 10, 20, 30, 40, 50 जो array की value है जो array की value है just हम उनको print करा देग I hope आप यह समझ गया होगे जलिए second point पर चलते है passing array elements to a function by reference अब आप जो elements पास करेंगे उनको by reference पास करेंगे सबसे पहले हमने header file लेकी function को declare किया पहला change यहाँ पर है अब हमने इस function के जो argument है उसमें data type के साथ star भी लगा है तो यहां से compiler को पता चलता है कि अब जो argument pass होगा वो by reference पास होगा आगे चलते है void main function array हमने declare किया और initialize किया array का नाम है list i variable for loop चलाया उसके बाद functional को call किया देखिए दूसरा change है यहाँ पर जब आप functional call कर रहे है तो आपने जो argument दिया है उससे पहले 10% लिखा है इसको हम address of operator कहते है अब जिसे i की value starting में 0 है तो list array के 0 index पे value है 10 तो अब यह क्या करेगा list i list array के 0 index का जो address है यह pass करेगा क्योंकि कोई भी value हम लेते कोई भी variable होता है या array है तो उसे memory address मिलता है तो अब हम यहाँ पर उस memory address को pass कर दाए तो यह 10 value आपकी 0 index पे store है इस 0 index की value का address यहाँ पर pass करेगा इसी ही कहते है function call by reference उसके बाद तो फंक्षिन की definition में हमने int star a लिख रहे है तो यह पोईंटर वेरियबल that store the address of another variable तो यह पोईंटर वेरियबल ने जो हमाँ से address आ रहा है उसको store किया और simply हम print कराएंगे फंक्षिन पर्संटाल डी integer के लिए तो यह पोईंटर पर जो भी address है उस address पर क्या value store है वो यह print करेंगा इस operator form कहते है value at address operator तो पोईंटर के पास जो भी address होगा उस address पर क्या value store है वो print हो जाएगी और प्रोग्राम आपके यह पर complete हो जाता है प्रोग्राम मही simple है हमने ही कह रहे ही elements को pass किया है लेकिन इस बार by reference pass किया है उसे function की definition में pointer के तुरू उस address को store कराया है और उसके ही तुरू हमने values को print कराया है जब आप इस program को execute करेंगे तो आपको यहां पर मैं बता जिता हूँ कि क्या क्या changes हुए थे पिछले program में के मकाबले पहला change था यहां पर जब आपने function को declare किया था दूसरा change था जब आपने function को call किया था तो उससे पहले address of updated लिखता है तीसरा change है जब आप function की definition लिखते है उससे पहले यहां पर आपने pointer declare किया है और last change है जब आप printf में print करा रहे है तो यहां पर आपने pointer लिखा तो आपने value at address operator का use किया है pointer से value print करा रहे है तो यह चार changes किये थे हमने ठीक है अब इस program को जब आप execute करेंगे तो आपका output मिलेगा 10,20,30,40,50 10,20,30,40,50 output same है क्योंकि हम इनी values को print करा रहे है पहले मैं by value print करा था और by reference लेकि वो दोने ही changes प्रोग्राम में होते हैं क्योंकि function में आप as a argument by value pass कर रहे है या by reference pass कर रहे लेकिन output आपका same है अब चलते है अपने third point की तरब जहां पर आप passing entire array to a function आप पूरे complete array को ही as a argument function में pass करना है तो इसके लिए देखें क्या-क्या changes होते है सबसे पहले hand to file लिकिए अब हम यहां पर reference भी pass करेंगे और यह भी बताएंगे कि उस array का size का है तो इसलिए इस function की declaration है display function का उसमें reference के साथ एक और argument दिया है integer type इसमें हम size of the array pass करेंगे main function int list आपने list array और उसमें values initialize की अब display function में आपने लिखा address of operator list 0 क्योंकि आप यह जो list array इसके 0 index का address है जिसे हम base address भी कहते है तो इस array का initial जो base address है उसे आपने पास कर दिया list के 0 index पे जो address है और comma 5 list array का size of 5 है हमने यहां पर दो argument पास किये एक तो list array का base address पास किया है और size of the array main function close अब हम display function की definition लिखते हैं और इस function की definition के अंदर हम यहां पर element को पर इंट कराएं अब यहां पर हमने जो base address पास किया था उस base address को store करने लिए हमने एक pointer और एक n variable लिए जिसमें हमने size of the array store किया अब simply एक variable declare करते है i for loop अब for loop कहां तक चलाना i equal to 0 i is less than 10 size of the array that is 5 फिर से यह loop आपका 5 बार चलेगा i equal to 0 1 2 3 4 उसके बाद हमने प्रिंटप statement लिखा है selection new line के लिए percentile b क्योंकि यह आपका integer variable है और star a तो a क्या है एक pointer variable है उससे पहले हमने लिखा है value at address operator तो इस pointer के पास जो भी address है जो कि अभी इस array का base address है तो उस base address पे क्या value store है print हो जाएगा उसके बाद हमने इस pointer में इंक्रिमेंट क्या है a++ क्योंकि इस pointer जो वो integer type का है तो प्लस प्लस का meaning यह पर यह होगा कि इस जो memory address है वो 2 byte से increment हो जाएगा क्योंकि इंक्रिमेंट हो जाएगा क्योंकि इंक्रिमेंट हो जाएगा इस तरह से आपका प्लस को इंक्रिमेंट के है इसी तरह से आपका लूट चलेगा पांच का और यह element आपके print हो जाएगा display function close तो यह है आपका passing entire array to the function यहाँ पर हमने देखिए the name of the array is a constant pointer itself that has base address जो array का नाम होता है वो आपके एक constant pointer है जिसके पास क्या होता है उस array का base address तो यह जो हमने यहाँ पर लिखा है display function को जो हमने call किया है तो हमने यहाँ पर लिखा है address of list 0 index,5 तो address of list 0 index की जगह अगर आप simply array का नाम लिखते हैं array का नाम क्या हमारा list अगर आप simply array का नेम भी लिखते हैं तो वो भी sufficient है उसमें कोई error नहीं आएगी क्योंकिए array का नाम है वो अपने आपने आपने जिसके पास base address होता है इसके बाद अब आप इस प्रोग्राम को जब एक्जिक करेंगे तो आपको इसका output मिलेगा 10,20,30,40,50 वही values आपकी print हो जाएगी तो यहता दोस्तों आज का topic passing array to a function मैंने इसके तीनों concept को बता गया है उमीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए शेर कीजिए दोस्तों के साथ अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को जल भी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बने रिये मेरे चैनल के साथ थैंक्यू सो मच पर वाजिए इस वीडियों